हेलो एंड welcome दोस्तों टू 5 Minutes Engineering. आज का वीडियो वाकई बड़ा कमाल का होने वाला है दोस्तों, क्योंकि आज के इस वीडियो में सीएलटी क्या चीज़ है भैया वो अपन देखेंगे, मतलब कि Central Limit Theorem. ये आपको क्या बताने की कोशिश कर रहा है, इसको मैं बड़े ही आसान तरीके से विजुअल रिप्रेजेंटेशन के थ्रू आपके सामने सारी चीज़ें रखने वाला हूं। तो भैया तैयार हो जाइए Central Limit Theorem को जानने के लिए। तो भैया देखो यार, स्टैटिस्टिक्स में एक बहुत बड़ी चीज़ होती है जिसको अपन बोलते हैं पॉपुलेशन। बहुत बड़ा डेटा होता है, बहुत सारी चीज़ें उसमें होती है, और अपन कुछ सैंपल कंसिडर करते हैं उसमें से, जो उसका एक छोटा सा पोर्शन होता है, एक छोटा सा पार्ट ऑफ that population होता है, अपन सैंपल कंसिडर करते हैं, ठीक है। तो ये फंडा अपना क्लियर है अभी तक का, ठीक है, ये टिक हो गया, ये फर्स्ट फंडा is clear. Second वाला जो फंडा है वो है नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन वाला। नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन वाला वीडियो भी अपन पहले बना चुके हैं, उसके बारे में भी जानकारी ले चुके हैं, तो ये भी डन होता है। तो अब ये दोनों प्री रिक्विजिट नॉलेज अपने पास है, अब इस बेसिस पे अपन आगे बढ़ सकते हैं टू अंडरस्टैंड द सीएलटी की Central Limit Theorem क्या कहना चाहता है। तो अब वो सिंपली ये कह रहा है कि आप देखो यार, ये जो आपके पास पॉपुलेशन है ना, इसमें से आप कितने भी सैंपल निकालो, कितने भी, जितने सैंपल आप निकालना चाहते हो निकालो, एक चीज का ध्यान रखना सिर्फ कि जो आपकी सैंपल साइज होगी ना भाई साहब, it should be sample size, जिसको अपन डिनोट करते हैं बाय स्मॉल एन, और जो साइज ऑफ पॉपुलेशन होती है अपन उसको कैपिटल एन से डिनोट करते हैं। तो जो स्मॉल एन है it should be greater than और इक्वल टू 30, इतना याद रखना। तो ये आपकी सैंपल साइज उन्होंने बता दी कि it should be greater than या इक्वल टू 30। आप जितने सैंपल रैंडमली जो जो उठाना चाहते हो, जैसा उठाना चाहते हो, रैंडमली आप सैंपल उठाइए उस पॉपुलेशन में से, जितने सैंपल उठाना चाहते हैं आप उठाइए, लेकिन याद रखिए कि sample size should be greater than equal to 30। तो मैंने क्या किया, let's consider मैंने बहुत सारे सैंपल उठाए, जैसे कि फॉर एग्जांपल यार मैंने जो पहला सैंपल एस वन लिया तो उसमें मैंने, अ, बहुत सारे एलिमेंट जैसे X one, X two, X three ऐसे बहुत सारे लिए, ठीक है। फिर एस टू लिया, फिर उसी तरीके से, उसी तरीके से मैंने इसको फिलअप किया, एस थ्री लिया, इस तरीके से भैया मैंने एस एम तक सैंपल ले ली। M, M let be the number of samples that I have considered for this example, ठीक है। तो मैंने ऐसे एम सैंपल्स कंसिडर किए और उनके भी भैया यहाँ पे सैंपल डेटा जो है वो मेरे पास रहेगा मौजूद, ठीक है। अब इसके आगे अपन ने क्या किया, ये जो भी मेरे पास सैंपल्स हैं अपन ने इसका मीन कैलकुलेट किया। अपन ने क्या किया, मीन कैलकुलेट किया। तो जैसे कि आपको नोटेशंस पता है कि सैंपल वन का जो मीन होता है वो क्या होता है आपका, एक्स वन डैश बोलते हैं या बार बोलते हैं कई बार उसको, ठीक है। तो एस टू का क्या होगा, X two dash, S three का क्या होगा, एक्स थ्री डैश, फिर उसके बाद जो भी है, मतलब आप चीज़ों को समझ सकते हो, ये नोटेशंस आप समझ सकते हो। इसी तरीके से एस एम तक गया मैं, तो उसका जो होगा भैया क्या होगा, S M, अ, एक्स एम डैश, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने क्या किया, जितने भी सैंपल्स मैंने कंसिडर किए थे उनके मैंने मीन निकाल लिए। अब इस मीन का क्या करना है, अब इस मीन को अपने को प्लॉट करना है। क्या करना है अपने को, इस मीन को प्लॉट करना है। और जब आप प्लॉट करोगे तो थोड़ा हैरान हो जाओगे, because इसका प्लॉट जो आएगा वो बेल कर्व होगा।
यही तो अपना सीएलटी कहना चाहता है। वो आपको एक बेल कर्व दिखेगा, यानी कि this will be also a normal distribution that's what you have to think because यहाँ पे तो आपने अपना जो मीन था हर एक सैंपल का, वो तो लगा दिया। तो दोस्तों यही चीज़ अपने को यहाँ पे समझनी थी कि देखो, आपका ओरिजिनली जो भी डेटा है, अगर वो नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन में है या नहीं है, फर्क नहीं पड़ता। बट अगर आपने ऐसे सैंपल्स लेते गए लेते गए S one S two S three S M तक सैंपल लेते गए, जो कंडीशन थी कि भैया sample size should be greater than equal to thirty इसका पालन अगर आपने किया, उनके अगर आपने रिस्पेक्टिवली मीन कैलकुलेट किए, अगर उनको आपने यहाँ पे प्लॉट किया तो आपको वो नॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड ही मिलेंगे, नॉर्मल डिस्ट्रीब्यूशन ही देखने को मिलेगा। और यहाँ पे भाई साहब ये जो आपको मामला दिखाई दे रहा है, this is nothing but the sample distribution, sample distribution of the mean. तो ये सारा फंडा मैंने आपको यहाँ पे समझा दिया, बता दिया है, जो कि Central Limit Theorem बताने की कोशिश कर रहा है। सारे फंडे फैक्ट्स फिगर्स आपके सामने। अगर ये वीडियो आपको पसंद आ गया होगा, अच्छा लगा होगा, तो इस वीडियो को ज़रूर दोस्तों लाइक कीजिए और उससे भी ज़्यादा ज़रूरी इस वीडियो को शेयर कीजिए अपने सारे दोस्तों के साथ। Thanks a lot दोस्तों फॉर वॉचिंग this video.